हेलो एब्रिवन गूड मॉर्निंग सरुपा ब्लोग में आप सभी को स्वागति आप सब कैसे हो आशा करती हूं ठीक हो सुप़े से एक नीव ब्लोग स्टार्ट किया सुप़े अभी 11 बजी है और सुप़े काम भी हो गया नास्ता का बढ़तिन भी दुलाई हो गई और मैंने रहे चाओल बना देंगे तो बेटी का खिचिरिय आल्यक से बनाना नहीं परेंगे चिकेन पकोड़ा दना का पषण दे दाल के ने खालेंगे और फुल्गोबी अलोगो शब्जी थोड़ा असा ले लेंगे तो ठीक है नहीं तो साम को रोटी के साथ हो जाएगा तो चले पहले कीचिन में चलते हैं चावल मैंने एक दर दो घंटा पहले भीगा के रख दिया था तो अभी उसको दस पंद मीट के बाद बठा देती हूं और यह पालक गाज और थोड़ा सा आलू भी डाला दो छोटा छोटा आलू यह फुल्गोबी फुल्गोबी आलू का शब्जी आलू ना फुल्गोबी मे इसमें भी थोड़ा सा डाल दिया बेटी के लिए और एक कुकर में बठाओंगी दाल चने की दाल भीगा के रख दिया था तकि दो सीटी में इसका मतलब एक दम गल जाए और चीकन मैंने बाहर रख दिया चीकन यह चीकन है इसमें पानी डाल के रख दिया प्रीज में रख परचाने की दालना दो तिन सीटी में उबाल जाएंगे उसके बाद एक सीटी और लगाऊंगे पालक डाल के लसन का तरका लगाएंगे तो मैं लसन भी छील लेती हूं अभी और एक पियाज काट लेते फुलगोवी का सब्जी के लिए कुछनी तेल में जीरा डालूंगी दो जलध खाना बनाती हूं कि देर बजे तक बेटी को खिलाना पड़ता है तो बेटा तो लेट आता है लेकिन माइक्रोवेन का भटतन में में रख देती हूं जैसे आता है उस तंब गडम करके दे देते नहीं तो बहुत लेठ हो जाता है खाना बनाने के लिए सबसे पहले मैंने फुलगोबी आलो का सबजी बठा दिया और फुलगोबी आलो का सबजी होने में थोड़ा टाइम लगता है नमाक, हल्दी, मिर्ची सब कुछ डाल देंगे और धीरे-धीरे ढगड़क के फ्राइ कर लेंगे कि इसमें फुलगोबी आलो में पानी नहीं पड़ता तो टेस्ट नहीं लगता है तो अभी में दाल को तरका लगा लोगी फुलगोबी आलो का सबजी बन गया है लशन, एक टमाटर, दो-तिन मिर्ची को कूँट के में दाल को तरका लगा दिया जीरा प् आउड़ डाला था हल्दी डालके दाल तरक लग जाएंगे उसके बाद बनाएंगे चिकन पकोडा तो मेरा अब चावल, सोबजी, दाल, तीनों बन गया है अभी last में बनाओंगे चिकन पकुरा एक पीahon मेन ने काटके चिकन के साथ मिला था लग्तो क्हाणे में और यह करक करण ओognES करना करना घौ report कि आड़ी आटा लय स्केश नयों चैब तो घर जीए ड़ल forest करने में चैने, तो नास्ता करने के बाद मैंने बुलाया था कीचिन में आजा थोड़ा इधर उदर हिल्प कर देंगे ना बड़ा बटा करता है तो मेरा थोड़ा जल्दी भी हो जाता है मतर का सब्जी बनाओंगी रात में डिनर में और रोटी बनाना है अब मैं पहले चाई बना के चाई पी लेती हूँ उसके बात बनाएंगे बेटा बेटी दोनों ने पाने गिरा के दोनों कपड़ा गिला किया है पड़ी कुछ भी खाती है कपड़ा का गंदा करती है तो बड़ा बला बेटा को उपर भी पाने गिरा दिया तब ठंडी के मौसर में तो मैंने बहुत बनाएंगे उबल जाएंगी उसके बाद तो काम भी उतना ही है लेकिन टाइम तो कम हो गया तो इसकी सबसे बहुत मुश्किल हो रहा है अभी ठंडी का मौशन में चाय पिनी में साम को भी बहुत अच्छा लगता है तो फटा-फट बना लिया चाहिए तो हम सब अभी पी लेंगे मेरा हजबन भी आ गया था घर में अ बड़ावाला बेटा भी पढ़ने बाट रहा है तो दोनों को पढ़ाई जैसी खतम होगा उसका आधा घंटा पहले में मतलब सब्ची को तरका लगा देंगे तो मैं अभी पी लेती हूँ चाय चाय सच में बहुत तेस्टी बनाता है मैं बड़ावाला बेटा को नों चाय अभी बन जाता है तो मैंने कुकर में डाल दिया तेल उसके बाद डाल दिया आलू पीज और अच्छा से भून लेना है दोनोंको उसके बाद सुखा मसाल है तो मैंने उंको भेज दिया मिर्ची पफ़र धनियव जीर पफ़र जितना कKing 800 झाल दिया तो को अच्छा पकाना है को मसल्हा मिक्सी में बना या जितना सुखा मसल्हा इसके साथ मल्ट का सभजी बना गोदेने में यह रोटी अजये से सुपफ जी का एक सिटीा आ जाएंगे मातर पहले से चार सिटी सवें लगा के राखी ती लास्ट जो मसाला है मैंने डाल दिया उसके बाद डाल देंगे मल आर मेरा मसाला डिब्बा में मतलब ढाल दू मसाला यह मिरा साथ-साथ थोरा-तुरा काम करते हैं सुबह साद बजे स्कूल जाता है शारे तीन बज़र आता है उसको टाइम भी नहीं मिलता आने के बाद आदा घंट के बाद चला जाता है ट्यूशन तो अभी ओस्ट मंगया था बेटा बेटी सब के लिए ओस्ट कभी-कभी सुबह सब बना के देने के लिए मेरा बेटी भी बीच बीच में आ रही थी मम्मी क्या कर रही हो क्या कर रही हो पूछने तो अभी मेरा सब काम कर लेंगे पूरा किचिन सब करने के बाद अभी मेरा सब्जी बन गया तो मैं फटापा रोटी बना लेती हूँ अभी और लंबा नहीं करेंगे आप सबको बाई कर देती हूँ फिर मिलेंगे काल सुभी एक निव ब्लोग के साथ लाइक कोमेंट सियर करना सस्क्राइब कर देना बेल आइकन को किलिक करना नया वीडियो सबके बास पर जेंगे सुभी बहुत टेस्टी बना था बाई